ले जनाब, इस application के अंदर, इस streamlit की python के थ्रू बनी हुई web application के अंदर आप अपने प्रॉम्प्ट्स लिख के इमेजेस बना भी सकते हैं, उन्हें हाई क्वालिटी में डाउनलोड भी कर सकते हैं। और आप यूज़ करने वाले हैं DALL-E 3 मॉडल, जो लेटेस्ट मॉडल है, जो रिसेंटली रिलीज़ हुआ है। इस ऐप को मैं less than 50 lines of code के अंदर बना के आपको दिखाऊंगा, and then you can utilize this app and then modify it for your own CV and portfolio. मैं ये नहीं कह रहा कि बिल्कुल कॉपी पेस्ट कीजिएगा इन्हें, आप इसमें कुछ थोड़ी बहुत चेंजेस करके इसको आगे लेके जाइएगा। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। ये है जी हमारे पास ऐप। मैं पिछली ऐप को बंद कर लेता हूँ। यहाँ पे DALL-E 3 के नाम से 11वीं ऐप है जो मैंने यहाँ पे आपको दिखाई है। हमने 11 ऐप बना ली हैं अभी तक। डिस्क्रिप्शन में लिंक है और ये पूरे के पूरा जो कोर्स है उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया हुआ है। तो हम यहाँ पे streamlit को लेके आते हैं, openai को लेके आते हैं, रिक्वेस्ट्स को लेके आते हैं एंड then bytes IO को लेके आते हैं। ये चार लाइब्रेरीज हैं। यहाँ पे हम अपनी API की डालेंगे and then we will define a function to generate image, और इमेज का साइज मैंने 1024 बाय 1024 दिया हुआ है। You can change that one as well. Model का नाम मैंने DALL-E 3 रखा हुआ है। वो क्यों रखा हुआ है मैं आपको मॉडल दिखा देता हूँ। हमारे पास यहाँ पे नवंबर 2023 में ये रिसेंटली रिलीज हुआ है DALL-E 3। इसके पहले DALL-E 2 था, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, DALL-E या DALL-E 2 या DALL-E 3 भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहीं से इस ऐप का जो आइडिया लिया कि DALL-E 3 आ गया, क्यों ना हम इसके ऊपर पूरी की पूरी ऐप बनाएं। तो मैंने यहाँ पे क्या किया, एक फंक्शन जनरेट किया, जनरेट इमेज, और उसमें प्रॉम्प्ट दे दिया। जब भी कोई बंदा प्रॉम्प्ट देगा उस प्रॉम्प्ट पे ये सारा कुछ चलेगा और आपकी जनरेट हो जाएगी इमेज। फॉर एग्जाम्पल रिस्पॉन्स हमारा आएगा openai image dot create के फंक्शन से, मॉडल हमारा है DALL-E 3, प्रॉम्प्ट हमारा प्रॉम्प्ट जो बंदा यहाँ पे लिखेगा, and then at the end हम एक इमेज बना रहे हैं। अगर आप यहाँ पे 2 या 3 लिख देंगे आपके पास 3 वेराइटीज आ जाएंगी। मैं यहाँ पे एक लिखता हूँ अभी, ये इमेज का साइज है, this can be adjusted according to your, uh, things, ठीक है। यहाँ पे रिस्पॉन्स आ जाएगा। फिर दूसरा फंक्शन हमने लिखा कि हमने इमेज बना ली, अब डाउनलोड भी तो करनी है ना, तो उसके लिए हम request dot get image U R L के थ्रू इमेज को डाउनलोड करेंगे। ये हमारे पास इस वजह से हमने ये लाइब्रेरी को इंस्टॉल किया था। देन हमारे पास अगला जो है, हम मेन फंक्शन डिराइव करते हैं। यहाँ पे हमने डॉली इमेज जनरेटर का नाम लिखा, प्रॉम्प्ट लिखा कि आप अपना प्रॉम्प्ट यहाँ पे एक इनपुट बॉक्स के अंदर लिखेंगे। उस प्रॉम्प्ट को हम क्या करेंगे, उस प्रॉम्प्ट को हम लेंगे and then if generate image के बटन पे जब क्लिक किया जाएगा वो प्रॉम्प्ट जो है वो बेसिकली नेक्स्ट चलेगा जनरेट इमेज के फंक्शन के अंदर, और फिर अगर आप डाउनलोड के बटन पे क्लिक करेंगे तो आपकी इमेज डाउनलोड हो जाएगी। सो सिंपली ये 46 लाइंस ऑफ कोड के अंदर या 45 लाइन ऑफ कोड के अंदर ये पूरी की पूरी ऐप मैंने बना डाली है, ठीक है। अब इसके लिए मैंने माम्बा एक्टिवेट streamlit अंडरस्कोर ई एन वी को एक्टिवेट करूँगा तो मैं यहाँ पे ग्यारहवीं ऐप के अंदर आ जाता हूँ। अब यहाँ पे मैं पिप रेक्स की पहले एक कमांड चलाता हूँ, क्योंकि मुझे चाहिए जनाबे वाला यहाँ पे इस पूरी ऐप के अंदर जो जो आ, मैंने लाइब्रेरीज यूज़ की हैं उनकी रिक्वायरमेंट्स की file. And here you go, ये तीन लाइब्रेरीज और ये इनके फंक्शंस हैं जो इस पूरी ऐप के लिए आपको ज़रूरी चाहिए। तो मैंने इसकी रिक्वायरमेंट फाइल बना ली है and now we will run this. तो मैं लिखूंगा streamlit रन और फिर बाद में मेन नहीं ऐप डॉट पाई। मैं इसको रन करता हूँ। रन करते ही ये हमारे पास इस तरीके से इसका प्रॉम्प्ट आ गया। अब यहाँ पे ज़ाहिर बात है जैसे आप प्रॉम्प्ट देखते हैं, कोई भी लिखते हैं, मैं यहाँ पे लिखता हूँ generate an image of a beard person from Pakistan with a man bun, black colored beard, teaching coding. ठीक है जी, लेट्स सी। मैंने यहाँ पे अपना ही प्रॉम्प्ट एक लिख दिया, मैं जनरेट करता हूँ इमेज को, और जैसे मैंने इमेज जनरेट पे क्लिक किया, now it's kind of generating image. लेकिन आपको ये एरर आएगा। Why this error is happening? क्योंकि मैंने एपीआई की जो है यहाँ पे अपनी पुराने वाली डाली है विच आई डिलीटेड ऑलरेडी। तो I have to change this API key, और अगर आपके पास भी एपीआई की नहीं है then you have to change this API key as well. या आप इसे चेंज करेंगे या आप एक नई एपीआई की बनाएंगे इमेज जनरेटर के नाम से। तो मैंने कल भी आपको बताया था, पिछले लेक्चर्स के अंदर भी बताया कि आप नया पे की एक आईडी बनाएं, नया पे या सादा पे से एपीआई आप 10-12 डॉलर की परचेज कर लेंगे और वो ख़त्म नहीं होगी आपके पास से। ठीक है, so for now what I am doing, I am creating और जनरेटिंग अ न्यू एपीआई जिसको मैं यूज़ करूँगा यहाँ पे, और मैं बाद में डिलीट कर दूंगा। तो ਵੱਡੇ ਹੁਸ਼ਿਆਰ ना बने हो कि लै भी आई एपीआई यूज़ कर लिए, because I am deleting every time whenever I am finishing the lecture. तो मैंने इसको यहाँ पे एपीआई की को लिख दिया। आपने अपनी एपीआई की किसी को नहीं दिखानी, आप प्रॉम्प्ट भी ऐड कर सकते हैं कि यूज़र ही अपनी एपीआई की दिखाए। तो मैंने यहाँ पे लिखा, साथ ही मैंने इसको रीरन किया। मैं जनरेट इमेज पे क्लिक करता हूँ। Now it's using my API key, और ऑब्वियसली ये एपीआई की जो है इसके लिए इंटरनेट की भी ज़रूरत पड़ती है और बाकी चीज़ों की भी ज़रूरत पड़ती है। Now it will generate image और images based on my input. और इनपुट कितनी इमेजेस की है? एक इमेज की है, दस सौ चौबीस बाय दस सौ चौबीस की। तो जैसे मैं इस पर इसको रन करता हूँ, you will see कि हमारे पास यहाँ पे जनरेटेड इमेज आएगी। क्योंकि मेरे इंटरनेट की स्पीड थोड़ी सी स्लो है इस वक्त, that's why it's taking a little bit of time, लेकिन होपफुली आपके पास ये एक इमेज आ जाएगी जो मैंने प्रॉम्प्ट लिखा था। And you can have a look कि ये इमेज हमारे पास आई है और ये जनाब आपके पास DALL-E-3 के थ्रू आई है। ठीक है, ये इमेज एक बनी है क्योंकि मैंने एक का प्रॉम्प्ट लिखा था। अगर आपको दो चाहिए दो आ जाएंगे, तीन चाहिए होंगे तीन आ जाएंगे। और ये AI जनरेटेड इमेज है। मैं यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करूंगा, फ़ौरन मेरे पास तीन एमबी की हाई क्वालिटी में इमेज जो है वो डाउनलोड हो जाएगी। And then you can generate more images. अब ये तो थी एक इमेज जिसका साइज मैंने दस सौ चौबीस बाय दस सौ चौबीस रखा था। मैं यहाँ पे रखता हूँ पाँच सौ बाय 500 और यहाँ पे इमेजेस को मैं 4 इमेजेस कर देता हूँ। एंड लेट्स सी कि मैं जैसे इसको कंट्रोल एस करता हूँ, now we will go back to our app और यहाँ पे हम ये वाला प्रॉम्प्ट जो है इसको रिफ्रेश करते हैं, पहले यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, जनरेट इमेज करता हूँ। नाउ यू विल सी कि हमारे पास इमेजेस, अच्छा 512 बाय 512 करना था, सॉरी फॉर दैट, साइज जो है उसकी एरर आ गई 512 बाय 512। अक्सर औकात ऐसा हो जाता होता है, मसला ही कोई नहीं है। अब हमारे पास ज़्यादा इमेजेस जनरेट होंगी। The size is not supported by this model, ये साइज इस मॉडल के लिए सपोर्टेड नहीं है। So what we have to do, मैं यहाँ पे दस सौ चौबीस बाय दस सौ चौबीस ही कर देता हूँ, यही था ना पहले भी। लेट्स सी, हमारे पास पहले भी यही था मेरे ख्याल से, यस यही था। लें जनाब, अब हमने जो इमेजेस जनरेट कर रहे हैं, नाउ DALL-E-3 जो है वो इमेजेस जनरेट करके आपको देगा। आपने सिर्फ यार अपनी एपीआई की बनानी है and then you can utilize the power of image generation as fast as you want. और यही नहीं, यहाँ पे अगर आपको मैं मॉडल्स दिखाऊं DALL-E-3 के अंदर आप जब एपीआई की से इसको यूज़ करते हैं then you have more realistic images. ये तो हो गया एक तरीकाकार। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, आप टी टी एस डैश वन और T T S dash one H D इसको भी यूज़ कर सकते हैं टू क्रिएट एन ऐप। उसके लिए आप क्या करेंगे, आप एक ऐप बनाएंगे यूजिंग दिस एपीआई और आपको टेक्स्ट लिखेंगे और वो स्पीच के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा और टेक्स्ट टू स्पीच के अंदर भी आप काम कर सकते हैं। ये जनाब हमारे पास इमेज आई है, हमारे पास फिलहाल के लिए एक ही इमेज आई है because we actually didn't change the number inside. मैं यहाँ पे अब 3 कर देता हूँ इनको और दोबारा से इसको रन करता हूँ। दैट वाज माई मिस्टेक, मैंने कोड के अंदर एक ही रहने दिया था, 3 नहीं किया था, सो इस वजह से मेरे पास एक ही image I. So just you need to change the model here और आपके पास काम जो है वो हो जाएगा। ठीक है, you must provide N for this model. अच्छा भाई, now it will only take one image at this model. तो समझ तो गई हो गया कि आपकी असाइनमेंट अब क्या है। यहाँ पे आपकी एक छोटी सी असाइनमेंट ये है कि आप DALL-E-3 के मॉडल को यूज़ करके क्या मल्टीपल इमेजेस बना सकते हैं या बैच साइजेस चेंज कर सकते हैं। अगर कर सकते हैं दैट्स गुड, नहीं भी कर सकते तो आपने इस एक ऐप का एक फ्लॉ जो है उसे, अ, रिजॉल्व करना है। पहली चीज़, जो ऐप की इमेज आप डाउनलोड करते हैं उसके बाद ये दोबारा से बेसिक स्क्रीन पे चला जाता है, दैट शुडंट गो। इसको आपने एक चैट बॉट की तरह बनाना है, दैट्स सेकंड टास्क, कि आप यहाँ पे नीचे टेक्स्ट लिखें और वहाँ पे वो टेक्स्ट आपके सामने आ जाए और उसकी इमेज बनी हुई आ जाए। जैसे यहाँ पे एक इमेज अभी बनी आई है, ਕੰਨਾਂ 'ਚ ਵਾਲੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਲੱਗਾ ਹੀ ਪਾਤੀ है, बाकी इट, इट लुक्स गुड, अच्छी खासी इमेज है और क्वालिटी भी हाई क्वालिटी है, ठीक है। अगर इसके अंदर मैं लिखूं hyper realistic image of a frog in clear water, let's see कि ये हमारे पास कैसी इमेज जनरेट करता है। और एक बात याद रखिएगा, जितनी भी इमेजेस जनरेट हो रही हैं एपीआई की के थ्रू हम पैसे दे रहे हैं, तो ये पैसों से जनरेट हो रही हैं, ठीक है। एपीआई की जो है वो पैसे लगते हैं उस पर, <coughs> इतने भी नहीं लगते। आप यही समझ लें कि अगर आपने दस डॉलर किए हैं तो ਤੁਹਾਨੂੰ दो के महीने सुकून रहेगा, सही है। चेक करें, ये AI जनरेटेड इमेज है और आप ऐसी इमेजेस को बना के कुछ भी कर सकते हैं। Means to say wherever you need to use these kind of images you are good to go, ठीक है। ये एक हाइपर रियलिस्टिक इमेज है, राइट हो गया। अब यही चीज़ मैं clear water with wide angle lens and landscape in background, ठीक है। लें जनाब, इसको हाइपर रियलिस्टिक को हम और चेंज करते हैं। Now it's generating. अब चेक करें, जो मैंने रिक्वायरमेंट लिखी है वो उस तरह की हाइपर रियलिस्टिक इमेजेस बन रही हैं। लाइक जी, यहाँ तक समझ आ गई। अगर आपने लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ do it. और streamlit की ऐप्स बेतहाशा बन सकती हैं, लेकिन आज हम streamlit को यहाँ पे इस वक्त रोकते हैं और जितनी ऐप्स हमने बनाई हैं दस से बारह, आप इनको एक्सप्लोर करें और जितने टास्क आपको दिएंगे आप उनको भी एक्सप्लोर करें। अब देखते हैं आप में से कौन बंदा टेक्स्ट टू स्पीच वाली जो ऐप है वो बनाता है। और सेकेंडली आपके पास और भी काफ़ी मॉडल्स हैं, ख़ास तौर पे अगर आप यहाँ पे मॉडल्स के अंदर जाएं, ये चेक करें। सबसे पहले हैं जी आपके पास ये सारे मॉडल, ये है जी आपके पास एक मॉडल, दूसरा, तीसरा, चौथा। विस्पर मॉडल है जो आपको ऑडियो से टेक्स्ट के अंदर कन्वर्ट करता है। और विस्पर मॉडल की बेस पे याद रखिएगा एक ऐप है जो मैकबुक की ऐप है, वो कैप्शंस के नाम से मशहूर है, मैकबुक की ऐप, वो विस्पर मॉडल यूज़ करते हैं एपीआई में। तो अगर आप टेक्स्ट टू स्पीच कर सकते हैं तो स्पीच टू टेक्स्ट भी कर सकते हैं। विस्पर जो है वो स्पीच टू टेक्स्ट करता है। तो आप टीटीएस यानी कि text to speech and then Whisper का मतलब क्या है, जो सुन के ऑडियो इंटू टेक्स्ट में कन्वर्ट करे। ये दो ऐप्स आपने बनानी है, एम्बेडिंग की बनानी है, मॉडरेशन की बनानी है, और you can do a lot of other things. तो अगर आप ये सिर्फ दो ऐप्स और बना लें, टीटीएस की और विस्पर की, और जो बेस्ट ऐप होगी अगर आप उसे मुझे सेंड करते हैं then I can give you a shout out, shout out और आपकी गिटहब और केगल के लिंक्स, जैसे आज मैंने मोहम्मद अली भट्ट का लिंक दिया डिफरेंट लेक्चर्स के अंदर, I am gonna provide your links to the people ताकि लोगों में आपकी प्रोफाइल आगे आए और हो सकता है किसी को ज़रूरत हो और वो आपको हायर कर लें। और जहाँ पे आपने भेजने वो डिस्कॉर्ड के सर्वर के अंदर इनबॉक्स करना है आपने मुझे डायरेक्टली, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें, टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़। अगर आपने लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया वो भी कर दें, अगर नहीं करना ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਬਟਨ ਦਬਾਉਣ ਤੇ, ਸਮਝ ਗਿਆ ਨਾ? ओके जी, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।